हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Shalgam की ऐसी सब्ज़ी जो झटपट बन भी जाता है और सबको पसंद भी आएगा। उसके लिए हमने तीन Shalgam लिया है, उसे छीलकर इस तरह से काट दिया है। एक बर्तन में मैंने पानी बॉयल कर कर उसमें इसको डाला एक बॉयल आने तक, जा ताकि इसका कड़वापन निकल जाए। उसे छान लिया है और प्याज छो, एक छोटे प्याज को मैंने स्लाइस कर लिया है, एक मीडियम साइज़ का टमाटर और कोरिएंडर लीफ। और मसाला में हमने Turmeric Powder एक टीस्पून, एक टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, एक टीस्पून रेड चिली पाउडर, एक टीस्पून ब्लैक पेपर ले लिया है और स्वाद अनुसार नमक। एक कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया है, उसमें पंचफोरन डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसमें Shalgam ऐड कर कर थोड़ा भून लिया है और उसमें फिर प्याज ऐड किया है। इसे अच्छे से भून लेंगे धीमी आंच पे ही। इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट और बाकी सारे मसाले फिर डाल देंगे, नमक भी साथ में ही डालेंगे और इसे लो फ्लेम पे ही पकाएंगे। उसके बाद हमने टमाटर को ऐड किया है और कोरिएंडर लीफ, और इसको लो फ्लेम पे ही ऐसे ही पकने देंगे, इसे ढकेंगे नहीं और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। ये हमारा रेडी हो चुका है फटाफट बनकर।